Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सीरीज चल रहा है, ये सीरीज नंबर फाइव है। दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन जिस जिस टॉपिक से पूछे गए हैं, मैं प्रत्येक टॉपिक से आए हुए प्रश्नों को टॉपिक वाइज आपको रिवीजन करा रही हूँ। जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये हर एक टॉपिक के क्वेश्चन को एक जगह इकट्ठा करके मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, आप रेगुलर बेसिस पे वीडियो को वॉच करते रहिए और अपने तैयारी को बेहतर करते रहिए और वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। एंड दोस्तों, ये के क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आप जब क्वेश्चन आंसर देखेंगे और विविध एक्सप्लेनेशन के साथ दोस्तों, हर एक क्वेश्चन का आंसर देने के बाद उस आंसर के बारे में पूरी डिटेल में मैं एक्सप्लेन करूंगी। तो दोस्तों, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों की। MuscularSystem से जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं इसके बारे में पार्ट फोर में बता चुकी हूँ। जो बचा हुआ पार्ट है क्वेश्चंस है, ये पार्ट फाइव मतलब ये यानी कि इस वीडियो में बता रही हूँ। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, बाइसेप्स फीमोरिस मांसपेशी है, इसके आंदोलन से मुख्यतः उत्पन्न होने वाली प्रक्रिया का नाम है। दोस्तों, जैसा क्वेश्चन पूछा हुआ है उस क्वेश्चन में हेर फेर थोड़ा भी नहीं किया जा रहा है, सेम क्वेश्चन उठा के यहाँ पे आपको रिवीजन कराया जा रहा है। तो क्वेश्चन क्या है, बाइसेप्स फीमोरिस मांसपेशियां हैं, इसके आंदोलन से मुख्यतः उत्पन्न होने वाली प्रक्रिया का नाम है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सी प्रक्रिया होती है बाइसेप्स फीमोरिस से। दोस्तों, बाइसेप्स फीमोरिस पाया कहा जाता है, पहले ये आप ध्यान में रखिए। बाइसेप्स फीमोरिस हमारे पिछले जांघ में पाया जाता है, जबकि अगले जांघ के सामने यानी कि अगले जांघ में क्वाड्रिसेप्स पाया जाता है, जो चार पेशियों से मिलकर बना होता है, जो हमारे पैर को फैलाने में और हमारे श्रोणी को मोड़ने में, हिप को मोड़ने में काम आता है, जैसे कि पार्ट फोर वाले वीडियो में अच्छे से समझा चुकी हूँ और पेशियों के बारे में। तो जो क्वाड्रिसेप्स जांघ के ऊपर मांसपेशी होती है वो चार पेशियों से rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis से मिलकर बना होता है। जबकि ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बाइसेप्स फीमोरिस मांसपेशी से कौन सी क्रिया होती है। तो बाइसेप्स फीमोरिस जैसे कि जांघ के सामने क्वाड्रिसेप्स पाया जाता है, उसी तरह जांघ के पीछे जो पाया जाता है वो बाइसेप्स फीमोरिस होता है। कैसे दोस्तों, जैसे कि आपने हेमस्ट्रिंग मसल्स का नाम सुना होगा, जो हेमस्ट्रिंग मसल होता है हमारे जांघ के पीछे होता है, और जो हेमस्ट्रिंग मसल होता है वो तीन पेशियों से मिलकर बना होता है। किससे किससे? बाइसेप्स फीमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। तो अगर हेमस्ट्रिंग मसल पूछेगा तो भी यही आंसर होगा, यानी कि जो बाइसेप्स फीमोरिस होता है हमारे जांघ के आकुंचन यानी फ्लेक्शन करने में यानी मोड़ने में काम आता है। दोस्तों इसका जैसे कि आप आकुंचन वर्ड नहीं समझ पाएंगे तो उसके इंग्लिश वाले जैसे कि क्वेश्चन पूछता है तो इंग्लिश हिंदी दोनों वर्ड दिया रहता है, तो इंग्लिश वाले वर्जन में जाएंगे तो वहाँ फ्लेक्शन लिखा रहेगा, तो फ्लेक्शन आप आसानी से समझ जाएंगे कि कहना क्या चाह रहा है। हिंदी वाले वर्ड अच्छे समझ में नहीं आएंगे। तो घुटने का आकुंचन करने में बाइसेप्स फेमोरिस काम आता है, यानी घुटने को फ्लेक्शन करने में यानी मोड़ने में काम आता है। तो यहाँ पे बाइसेप्स के स्थान पर हेमस्ट्रिंग दिया रहेगा तो भी वही आंसर होगा, ठीक है। तो हेमस्ट्रिंग मसल्स तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस, सेमी टेंडनियस। तो यहाँ क्वेश्चन क्या होगा, क्वेश्चन का आंसर होगा कि बाइसेप्स फेमोरिस जो है घुटने को आकुंचन करने में यानी मोड़ने में काम आता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन इसी प्रकार का इसी से रिलेटेड है कि मदिरा सिरा यानी हेमस्ट्रिंग मांसपेशी का प्रयोग होता है, किसमें होता है? चार क्वेश्चन है। जैसे कि मैंने बताया हेमस्ट्रिंग मांसपेशी तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, चाहे उसमें से तीनों पेशियों का, तीन पेशियों में से कोई भी नाम दे आपको घुटने के मोड़ने में ही काम आएगा। तो यहाँ हेमस्ट्रिंग मांसपेशी का प्रयोग होता है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? यहाँ करेक्ट आंसर होगा घुटने को मोड़ने में, घुटने को मोड़ने में या घुटने को मोड़ने में तथा हिप के विस्तार में काम करता है। जबकि जो हमारा क्वाड्रिसेप्स ऊपर वाला जांघ के ऊपर का मांसपेशी होता है वो घुटने को सीधा करने में और श्रोणी को मोड़ने में काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक लंबी दूरी के श्रेष्ठ पुरुष और महिला के महिला धावकों में होते हैं, क्या होते हैं? जैसे कि दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा सही है? धीमे स्फुरण वाले ज्यादा तंतु लंबी दूरी के श्रेष्ठ महिला पुरुष धावकों में होंगे, या तीव्र स्फुरण वाले, या मध्यवर्ती स्फुरण वाले, या पचास पचास परसेंट तीव्र और धीमे वाले। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था, कई बार बता चुकी हूँ कि हमारे मसल्स में दो प्रकार के तंतु पाए जाते हैं, यानी फाइबर्स पाए जाते हैं, रेड मसल फाइबर और white muscle fibre. Red muscle fibre जो होते हैं वो धीमे धीमे स्फुरण होता है, यानी स्लो ट्विस्ट होते हैं, एंड जो व्हाइट मसल फाइबर होता है वो तेजी से स्फुरण होते हैं, यानी फास्ट ट्विस्ट होते हैं। जो हमारा धीमे धीमे स्फुरण होते हैं, स्लो ट्विस्ट होता है, रेड मसल फाइबर होता है, वो लंबी दूरी के धावक को यानी लंबे समय की क्रिया कहेगा, चाहे लंबी दूरी की धावक कहेगा, चाहे सहनशीलता शब्द लगा देगा, तो उसमें आंसर होगा आपका रेड मसल फाइबर या धीमे स्फुरण वाले या स्लो ट्विस्ट वाले फाइबर उसमें होंगे। और जब कम समय की क्रिया होगा तो उसमें फास्ट ट्विस्ट फाइबर यानी व्हाइट मसल फाइबर होंगे। तो यहाँ क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? धीमे स्फुरण वाले ज्यादा तंतु प्रयोग होंगे लंबी दूरी के श्रेष्ठ पुरुष और महिला धावकों में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी मांसपेशियां हमारे शरीर के लिए, कौन सी मांसपेशियां हमारे शरीर के कुल वजन का दो बटे पांच भाग बनाती हैं? दोस्तों हमारे शरीर में कितने प्रकार की मांसपेशियां पाई जाती हैं?
तीन प्रकार की मांसपेशियां, स्वैच्छिक, रेखित, अरेखित एंड हृदय पेशियां। रेखित, अरेखित, हृदय पेशियां, जिसमें से हमारे शरीर में मांसपेशियों का प्रतिशत कितना पाया जाता है? चालीस से कुल हमारे शरीर का चालीस से पैंतालीस परसेंट वाली मांसपेशी का पाया जाता है। चालीस से पैंतालीस परसेंट में दोस्तों ओनली चालीस परसेंट केवल रेखित पेशी पाई जाती है। यानी कि यहाँ, यहाँ ये कहा गया है कि कौन सी मांसपेशी हमारे शरीर में कुल वजन का दो बटे पांच भाग पाया जाता है। सबसे ज्यादा कौन सी मांसपेशी पाया जाता है हमारे शरीर में? रेखित पेशियां, यानी कि स्वैच्छिक पेशियां, यानी कि ऐच्छिक पेशियां। तो यहाँ क्वेश्चन ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऐच्छिक पेशियां यानी स्वैच्छिक पेशियां, ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे सही आंसर होगा। यानी कि दोस्तों हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? छह सौ उनतालीस कुल मांसपेशियां पाई जाती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में, जैसा कि मैंने बता चुकी हूँ इस क्वेश्चन के बारे में, आंसर आप जल्दी से दीजिएगा कि मानव शरीर के वजन का कितना परसेंट यानी कितना प्रतिशत वजन स्वैच्छिक मांसपेशियों का होता है, कितना परसेंट होता है? चालीस परसेंट की, पैंतालीस की, पचपन की, पचास, कितना परसेंट होता है? चालीस परसेंट होता है स्वैच्छिक मांसपेशियों का। जैसे कि दोस्तों हमारे शरीर में मांसपेशियां कुल कितना पाया जाता है, कितना परसेंट पाया जाता है? तो चालीस से पैंतालीस परसेंट ये आंसर होगा। जबकि केवल रेखित पेशियों का यानी स्वैच्छिक पेशियों का पूछेगा तो उसमें से पैंतालीस परसेंट हमारे शरीर में पेशियों का भार पाया जाता है, बट उसमें से चालीस परसेंट सबसे ज्यादा दो बटे पांच भाग ओनली रेखित पेशियों का पाया जाता है। तो option number B correct answer. Next question है दोस्तों कि मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं? बताइए कौन सी मांसपेशियां, कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं, मैंने बता चुकी हूँ इसको। तो राइट आंसर है छह सौ उनतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी किसमें स्थित है? जैसा कि दोस्तों सभी मांसपेशियां कहाँ कहाँ पाई जाती हैं विद एक्सप्लेनेशन एकदम फिगर के साथ दोस्तों एचडी वीडियो में मैंने बनाया हुआ है मांसपेशियों के बारे में। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी की प्लेलिस्ट में जाकर के उन सब वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए कि ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी किसमें स्थित होती है, यानी कहाँ पे होती है। दोस्तों ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी कहाँ पे होती है? हिप में होती है। जैसा कि दोस्तों ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी हमारे शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी होती है और यह क्या करती है दोस्तों, हमारे हिप की प्रमुख विस्तारक पेशी होती है, यानी कि हमारे श्रोणी मेखला और टांगों की गतियों से संबंधित होती है, हम एक्सटेंशन मसल्स होती है। दोस्तों जो ग्लूटियस मैक्सिमम होती है हमारे शरीर की सबसे बड़ी पेशी होती है, जबकि वही जांघ में जो, अ, हिप से शुरू होकर के हमारे घुटने के नीचे तक जाती है, पतली सी रिबन के आकार की, बेल्ट के आकार की मांसपेशी हमारे शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी होती है सार्टोरियस दोस्तों, जिसे टेलर मसल भी कहा जाता है। और सबसे बड़ी कौन होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस। सबसे छोटी कौन होती है? हमारे कान की स्टेपिडियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी स्थित होती है। दोस्तों ये तो यही क्वेश्चन हो गया क्योंकि मैं इस क्वेश्चन को बता चुकी हूँ। ये कहाँ स्थित होती है? तो हमारे नितंब में स्थित यानी हिप में स्थित होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, सबसे बड़ी मांसपेशी होती है, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ दोस्तों, सबसे बड़ी मांसपेशी कौन होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस, जो हमारे हिप में होती है, सबसे बड़ी मांसपेशी होती है। और सबसे लंबी सार्टोरियस यानी टेलर मसल्स होती है। और सबसे चौड़ी हमारे पीठ की नीचे जो कमर के ऊपर स्थित स्थित होता है लैटिमस डोर्सी मांसपेशी, पीठ की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है दोस्तों। और सबसे छोटी हमारे कान की स्टेपेडियस मांसपेशी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वह पेशी जो सिर को घुमाती है, स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड, स्प्लेनियस कैपिटस, लॉन्गिसिमस कैपिटस, उपयुक्त सभी। कौन है दोस्तों? इसमें उपयुक्त सभी है, करेक्ट आंसर उपयुक्त सभी है, यानी कि तीनों पेशियां स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड, स्प्लेनियस कैपिटस, लॉन्गिसिमस कैपिटस, ये तीनों पेशियां हमारे सिर को घुमाने का कार्य करती हैं, घुमाने में सहायता प्रदान करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर के किस भाग में बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं? अब ध्यान से क्वेश्चन को सुनिएगा, का क्या कह रहा है कि शरीर के किस भाग में बृहद यानी सबसे बड़ा और मजबूत पेशियां पाई जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है वक्ष में, निम्न, दूसरा है निम्न भाग यानी लोअर लिम्ब में, तीसरा है पेट में, चौथा है ऊपर ऊपर भाग यानी अपर लिम्ब में। तो दोस्तों पेट में तो होता नहीं है सबसे बड़ा, सबसे बृहद शब्द, बृहद सबको आप मेन की पॉइंट लीजिए, सबसे बड़ा मांसपेशी हमारे पैर में ही होता है यानी हमारे हिप में ग्लूटियस मैक्सिमस। तो हमारा आंसर होगा निम्न भाग लोअर लिम्ब में हमारे सबसे बेहद और मजबूत पेशियां होती हैं। निम्न भाग यानी जांघों या घुटनों के घुटनों में सबसे लंबी और मजबूत पेशियां पाई जाती हैं दोस्तों। और इसे पाई जाने वाली मजबूत और लंबी मांसपेशियों के बल से ही भारी भरकम शरीर हमारे शरीर वाले व्यक्ति अपने शरीर को सीधे खड़ा कर रख पाते हैं। अगर हमारे पैर की मांसपेशियां मजबूत नहीं होती, बड़ी नहीं होती, तो बहुत ही कठिनाई होती चलने फिरने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न निम्नलिखित में से कौन सी मांसपेशी कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है? जैसा कि आप सभी ने सही आंसर टिक कर दिया होगा, लैटिमस डोर्सी हमारे कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है। और ट्रिपेजियस कंधे की मांसपेशी होती है। और रोहम्बेड मेजर डेल्टाइड के निचले भाग की मांसपेशी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां कहाँ होती हैं? जैसा कि दोस्तों सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां हमारे जबड़ों में होती हैं। जबड़े की जो मसेटर मसेटर बोला जाता है दोस्तों, मसेटर होता है जो हमारे जबड़े की सबसे मजबूत मांसपेशी होती है। दोस्तों हमारे देखिए हड्डियों में भी पूछेगा कि सबसे मजबूत हड्डियां कहाँ पे होती है, तो भी हमारे निचले जबड़े का होता है। और सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ की होती है? सबसे निचले जब हमारे जबड़े का ही होता है, मसेटर मसल्स। एंड दोस्तों एक बात और ध्यान देने योग्य है कि सबसे लंबी हमारी हड्डी किसमें होती है? तो फीमर हड्डी होती है हमारे जांघ की ही। और ये पूछता है कि सबसे लंबी मांसपेशी कौन होती है, तो हमारा सार्टोरियस हमारे जांघ पे ही। और ये क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि सबसे छोटी हड्डी कहाँ होती है, तो स्टेपिज हमारे कान में होती है। और यही क्वेश्चन पूछ देगा कि सबसे छोटी मांसपेशी कहाँ होती है, तो सबसे छोटी मांसपेशी भी हमारे कान में ही होती है, स्टेपिडियस। ये ध्यान में रखिएगा कि दोनों साथ साथ आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशियां मानव शरीर को प्रदान करती हैं, क्या प्रदान करती हैं? थकान की, प्रोटीन की, आकृति की उपयुक्त सभी। बहुत सरल ऑप्शन रखा हुआ है यहाँ पे दोस्तों, ये तो कोई भी आंसर इसको टिक कर देगा। तो ये हमारे मांसपेशियां जो है हमारे शरीर को आकृति प्रदान करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई क्या है? सार्कोमियर है कि एक्टिनोमायोसिन है कि जेड लाइन है कि मायोफाइब्रिल है? इसका सही आंसर आप दीजिए दोस्तों। जैसा कि जो सार्कोमियर होता है इसका सही आंसर होगा सार्कोमियर। हमारे शरीर की संकुचनशील इकाई कौन होती है? सार्कोमियर होती है। दोस्तों संकुचनशील इकाई हमारे मांसपेशी की संकुचनशील इकाई, संकुचन की इकाई कौन होती है? सार्कोमियर। जबकि हमारे पेशी की कार्यात्मक इकाई कौन होती है? मायोफाइब्रिल। कार्यात्मक इकाई पूछेगा तो मायोफाइब्रिल, संकुचन की इकाई पूछेगा तो सार्कोमियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांसपेशी की प्रकार्यात्मक कुशलता इस पर निर्भर करती है। जैसे दोस्तों अभी मैंने बताया कि संकुचन की इकाई सार्कोमियर होती है और कार्यात्मक इकाई क्या होती है? मायोफाइब्रिल यानी फाइबर। तो हमारे शरीर में कितने फाइबर होती है, कितने प्रकार की? दो प्रकार की, रेड मसल और व्हाइट मसल। यानी रेड मसल स्लो ट्विस्ट होता है, व्हाइट मसल फास्ट ट्विस्ट होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि मांसपेशी की प्रकारात्मक कुशलता किस पर निर्भर करती है? तो हमारे फाइबर पर यानी मायोफाइबर पर यानी पेशी तंतु पर निर्भर करती है। तो पेशी तंतु पर निर्भर करती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन कुछ घुमा के पूछा हुआ है। यहाँ पे ऑप्शन रखा हुआ है कि परिधि पर, कि रेशों के गुण पर, कि पेशी संकोच पर, कि तंत्रिका प्रेरणा पर। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों?
यहाँ पे सही ऑप्शन है रेशों का गुण, यानी जो हमारी पेशी तंतु होती है, फाइबर होता है, उसका गुण किस प्रकार का गुण है? स्लो स्लो ट्विस्ट होता है या फास्ट ट्विस्ट होता है, रेयर मसल है या वाइड मसल फाइबर है? तो यहाँ इसका सही आंसर क्या होगा? रेशों का गुण हमारे मांसपेशी की प्रक्रियात्मक कुशलता पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टी टेस्ट इस संभावना पर आधारित होता है कि दो प्रतिदर्शों के मध्य है, क्या होता है टी टेस्ट में दोस्तों? दो, दोनों में समान भेद का पता लगाया जाता है। टी टेस्ट दो प्रतिदर्शों के मध्य समान भेद पर आधारित होता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और इस परीक्षा को वर्ष 1908 में विलियम सिएली गॉसेट ने प्रारंभ किया था। टी टेस्ट को कितने, किसने प्रारंभ किया था? 1908 में विलियम सिएली गॉसेट ने प्रारंभ किया था। तो दोस्तों आज बस इतना ही। मांसपेशी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में किसी भी एग्जाम्स में पूछे गए थे उन क्वेश्चन का सीरीज ये पार्ट फोर एंड पार्ट फाइव में समाप्त होता है। And next topic next video में होगा दोस्तों। एंड दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छे से एक एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। विद एक्सप्लेनेशन के साथ मैंने सभी क्वेश्चंस को बताया है। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, एंड जिससे आपके माध्यम से और लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच सके और जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिले, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियो ला सकूं। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।